Hello dosto, मैं हूं अभिषेक और GadgetsToUse के इस नए वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे OTA update के बारे में, जो कि आपके स्मार्टफोन पे आते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि स्मार्टफोन के लिए OTA update अच्छा भी होता है और बुरा भी? जी हाँ, 2021 के अंदर OTA update का पूरा सच जानना अगर है तो इस वीडियो को आगे देखते रहिए। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि OTA update को OTA update बोलते क्या है। OTA update का मतलब है ओवर द एयर अपडेट। और ये सबसे पहले किस फोन पे हुआ था? जी हाँ, सबसे पहले ये आईफोन पे हुआ था और ये iOS 5 वर्जन के आसपास तब एप्पल ने इंट्रोड्यूस किया था ओवर द एयर अपडेट। अब इसको ओवर द एयर क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहां पे आपको अपने फोन के सॉफ्टवेयर को अपडेट करने के लिए वायर से उसे कंप्यूटर से लगाने की जरूरत नहीं है, इसीलिए इन सॉफ्टवेयर अपडेट्स को बोला जाता है OTA, यानी कि ओवर द एयर अपडेट्स। दोस्तों क्या आपको पता है कि OTA updates भी तीन तरह के होते हैं? पहला होता है ऑटोमेटिक OTA update, दूसरा होता है मैनुअल OTA update और तीसरा होता है जो IoT डिवाइसेस के लिए OTA updates आते हैं। ये तीनों अलग-अलग तरीके से काम करते हैं। दोस्तों ऑटोमेटिक OTA update का मतलब ये है कि वो सॉफ्टवेयर अपडेट जो कि आपके फोन पे ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाता है, यानी कि आपको उसमें परमिशन देने की जरूरत नहीं पड़ती है। अब इस चीज को एक तरह से बंद कर दिया गया था एक समय के साथ, लेकिन आज के समय में भी रिसेंटली हमें ये देखने को मिला है कि वन प्लस नॉर्ड टू जो कि गीकी रंजीत सर ने खरीदा था और उनके फोन पे OTA update जो है फोर्सफुली इंस्टॉल हुआ और इसको एक तरह से कह सकते हैं ऑटोमेटिक या फोर्सफुल OTA update, जिसमें आपसे परमिशन नहीं मांगी जाती और फोन का या फिर उस डिवाइस का सॉफ्टवेयर अपडेट किया जाता है। इसमें आपके फोन का प्रोसेसर उस पर्टिकुलर कंपनी के सर्वर से कनेक्ट हो जाता है जिस कंपनी का वो फोन है, और वहां से वो डाउनलोड कर लेता है सॉफ्टवेयर अपडेट को और इंस्टॉल भी खुद ही कर देता है। तो ऐसे में ये चीज थोड़ी सी गलत है, लेकिन आज भी हो रही है। और दोस्तों ये भी जानना जरूरी है कि ऑटोमेटिक OTA updates गलत नहीं होते। फोन के केस में ये गलत हो सकते हैं क्योंकि यूजर की परमिशन जरूरी है, फोन में डेटा जो है यूजर का डिलीट हो सकता है इसकी वजह से। लेकिन क्या आपको पता है कि कार्स और बाकी और ऐसे इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत सारे हैं जहां पे ऑटोमेटिकली OTA updates इंस्टॉल हो जाते हैं, और इसका सबसे बड़ा एग्जांपल है टेस्ला की कार्स। दोस्तों दूसरा है मैनुअल OTA update. ये बिल्कुल वैसा ही होता है जिसके अंदर आपका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने से पहले डाउनलोड होता है आपके फ़ोन पे और उसके बाद इंस्टॉल करते समय आपकी परमिशन की ज़रूरत होती है। और इसी तरह से आज के समय में जितने भी OTA updates किसी भी फ़ोन पे पुश किए जाते हैं उसमें यूज़र की परमिशन ज़रूरी है। और क्यों ज़रूरी है ये मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन इसका मतलब है कि सॉफ्टवेयर ज़रूर डाउनलोड हो जाएगा लेकिन वो इंस्टॉल नहीं होगा जब तक आप उसको येस नहीं करते हैं।
दोस्तों अगला है आईओटी के अंदर होने वाले सॉफ्टवेयर अपडेट्स। अब आईओटी क्या होता है? जैसे आपकी स्मार्ट वॉच है या फिर आपका एयर प्यूरिफायर है जो कि आपके घर में है, अपने ऑफिस में है। अब इन दोनों में ओटी अपडेट्स अलग तरीके से काम करते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे स्मार्ट एयर प्यूरिफायर की, तो हो सकता है कि उसके अंदर एक ऑटोमेटिक तरीके से सॉफ्टवेयर अपडेट आए और वो अपग्रेड हो जाए, बेहतर हो जाए। जबकि आपके वॉच के केस में अगर आपका फ़ोन वॉच से कनेक्टेड नहीं है तो शायद वो ओटी अपडेट होना मुश्किल है, क्योंकि वॉच के अंदर स्टोरेज होती है लिमिटेड, और ऐसे में वॉच के सॉफ्टवेयर को अपडेट करने के लिए आपको वॉच की जो ऐप आपने फ़ोन में डाल रखी है वहां पे उस अपडेट को डाउनलोड करना है और फिर ब्लूटूथ के थ्रू वो फाइल आपके वॉच पे जाती है और फिर आपकी वॉच का सॉफ्टवेयर अपडेट होता है, जैसे कि वन प्लस की वॉच। दोस्तों कई बार आपने ऐसा देखा होगा कि लोग ये कहते रहते हैं कि भाई फलाना फलाना फोन हमने खरीदा था, ब्रांड ने बोला था कि दो अपडेट्स आएंगे, तीन अपडेट्स आएंगे, नए नए फीचर्स आएंगे, लेकिन इतना समय क्यों लग जाता है इन नए ओटी अपडेट्स को आने में जिससे आपको नए फीचर्स आपके फ़ोन में मिलते हैं। इसका एक सीधा रीज़न ये है कि यहाँ पे अगर हम बात करें एंड्रॉयड फ़ोन्स की, तो एंड्रॉयड फ़ोन्स दो तरह के होते हैं। एक तो होते हैं जिनमें गूगल का सॉफ्टवेयर यानी कि एंड्रॉयड सीधा चला जाता है, जिनका मतलब है पिक्सल फोन्स, जहां पे आपको गूगल की तरफ से सीधा उन फोन्स पे अपडेट मिल जाता है, बीच में कोई भी नहीं है। जबकि अगर हम बाकी एंड्रॉयड फोन्स की बात करें तो ये कंपनीज अपने एंड्रॉयड फोन्स पे अपना खुद का यूआई देती हैं। तो कहीं ना कहीं गूगल जब कोई भी एक एंड्रॉयड का नया वर्जन निकालता है, सबसे पहले उसको वो देता है उन चिप मैन्युफैक्चरर्स को, जैसे कि क्वालकॉम या मीडियाटेक, ताकि उनकी चिप वगैरह ठीक से काम कर पाए नए सॉफ्टवेयर पे। और उसके बाद उसकी टेस्टिंग चलती है, उसके बाद वो दिया जाता है उस ब्रांड को जिस ब्रांड ने आपका फोन बनाया है, और वो उसको टेस्ट करते हैं, अपने यूआई के अंदर इंटीग्रेट करते हैं, नए फीचर्स को ऐड करते हैं, रिमूव करते हैं, और उसके बाद काफी दिनों की टेस्टिंग के बाद फिर उसको अपडेट की तरह पुश करते हैं ताकि आपके फोन में प्रॉब्लम ना आए। तो दोस्तों OTA update slow क्यों है एंड्रॉइड की फोन्स के अंदर, ये तो आपको पता चल गया, लेकिन गूगल इन सब चीजों को ठीक करने के लिए क्या कर रहा है, क्योंकि एक्चुअली एंड्रॉइड तो गूगल ही ओन करता है ना। अब यहां पे गूगल क्या कर रहा है, गूगल एक नया प्रोजेक्ट लेके आया है जिसका नाम है प्रोजेक्ट ट्रेबल। ये 2017 में इंट्रोड्यूस हुआ था और आज के समय में हमें थोड़े बहुत चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। होता क्या है कि पहले जब गूगल नया वर्जन ऑफ एंड्रॉइड लेके आता था तो वो नए फोन्स में जो लॉन्च हो रहे हैं उस समय पे उनमें आने में काफी समय लग जाता, लेकिन आज के समय में ये सब चीजें और स्पीड अप हो गई हैं, क्योंकि अब क्या कर रहा है गूगल, गूगल काम कर रहा है उन कंपनीज के साथ जैसे कि क्वालकॉम या मीडियाटेक जो कि चिप बनाती हैं, वो चिप जो आपके स्मार्टफोन में लगती है, और इस तरह से चिप लेवल के जो मॉडिफिकेशन है वहीं के वहीं हो जाते हैं। और इवन कई बार एंड्रॉइड के अंदर उतने बड़े चेंजेस नहीं लाए जाते जिसकी वजह से चिप लेवल के चेंजेस करने पड़े। अब इससे पूरा प्रोसेस स्पीड अप हो जाता है और नए एंड्रॉइड के फीचर्स आ जाते हैं और उसको फिर ब्रांड टेस्ट करके आपको जल्दी पहुंचा पाते हैं कंपेयर टू जैसे पहले होता था। दोस्तों गूगल के प्रोजेक्ट ट्रेबल में एक नया चेंज देखने को मिला दिसंबर 2020 में, जब गूगल ने पार्टनर किया क्वालकॉम के साथ, जो कि काफी सारे फ्लैगशिप फोन के अंदर अपना प्रोसेसर देते हैं, और उस टाइम पे स्नैपड्रैगन 888 वाले जितने भी फोन जो एंड्रॉइड 11 के साथ प्रीलोडेड आ रहे थे, उन सभी फोन्स के अंदर 4 साल का एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा, ऐसा गूगल ने अनाउंस किया। क्योंकि कहीं ना कहीं गूगल ने और टाइटली इंटीग्रेट कर दिया अपने एंड्रॉइड को क्वालकॉम के सीपीयू के साथ, और क्योंकि क्वालकॉम के सीपीयू फ्लैगशिप फोन्स में देखने को मिलते हैं तो कम से कम उनमें तो आपको ज्यादा एंड्रॉइड अपडेट्स मिलेंगे compare to other Android phone जो कि थोड़े सस्ते आते हैं। तो दोस्तों पहले बात करते हैं कि इन ओटी अपडेट से अच्छा क्या होता है। सबसे बड़ी बात, ओटी अपडेट्स आपके फोन में नए फीचर्स को लेके आते हैं, क्योंकि जैसे जैसे एंड्रॉइड बदल रहा है वैसे वैसे नए फीचर्स भी आ रहे हैं, और वो नए फीचर्स का मजा आप ले सकते हैं इन ओटी अपडेट्स की वजह से, जो कि आपको FREE में मिलते हैं। इनके लिए आपको कोई पैसे नहीं देने पड़ते। दोस्तों दूसरा फायदा ओटी अपडेट्स का यह है कि आपके फोन के अंदर जो सॉफ्टवेयर होता है उसमें समय के साथ अलग-अलग तरह के बग्स आते हैं। जैसे लोग यूजर यूज करते हैं वो फीडबैक देते हैं कंपनी को, और कंपनी भी उन बग्स को फिक्स करने के लिए ओटी अपडेट्स इशू करती है। इसमें ऐसे सिक्योरिटी पैचेस भी हैं जो कि कहीं ना कहीं ऐसे वायरसेस से हमें बता, बता देते हैं जो कि लेटेस्ट में चल रहे हैं। जैसे कि पेगासस का जो स्पाईवेयर था, जो वायरस था, वो एंड्रॉइड के फोन में पहले फिक्स हुआ क्योंकि उसका अपडेट एंड्रॉइड में ज्यादा जल्दी रिलीज हो गया कंपेयर टू आईफोन। तो इस तरह से अलग-अलग तरह की वल्नरेबिलिटीज को या फिर किसी भी तरह के रिस्क को फिक्स करने के लिए ओटी अपडेट्स काफी कामयाब हैं। अब दोस्तों बताते हैं कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, कैसे ये ओटी अपडेट आपके फोन के लिए सही नहीं है। जी हाँ, फोन के अंदर ओटी अपडेट सबको अच्छे लगते हैं क्योंकि अलग से कोई पैसे तो लगते नहीं, नए फीचर्स आते हैं। लेकिन ऐसा बहुत बार देखा गया है कि लोग अपने फोन को जब अपडेट करते हैं तो उनके फोन के ब्रिक होने के चांसेस भी रहते हैं। और यहां पे ऐसा कई बार उन कंपनीज की तरफ से होता है जो अपने कंपनीज अपने सॉफ्टवेयर को ठीक से टेस्ट नहीं करती हैं रोल आउट करने से पहले। और इसका एक एग्जाम्पल पोको के X2 में देखने को मिला, जो कि पोको का फोन है, और यहां पे कैमरा चलना बंद हो गया लोगों का ओटी अपडेट के बाद, और कंपनी को वो अपडेट रोल बैक करना पड़ा। तो ये एक नुकसान रहता है जो कि आपके फोन पे हो भी सकता है, और अगर उस कंपनी ने टेस्टिंग अच्छे से कर ली है तो शायद आपको ऐसी प्रॉब्लम फेस करने को ना मिले। दोस्तों दूसरा नुकसान है ओटीए अपडेट को करने का, वो ये है कि अगर आपका फोन पुराना हो गया है, 2 साल से भी ज्यादा पुराना है, और उस टाइम पे आप चाहते हैं कि नए-नए ओटीए अपडेट्स आते जाएं, नए फीचर्स आपको मिलते जाएं, तो ऐसा होता है कई बार कि ओटीए अपडेट्स ही आपके फोन को स्लो कर देते हैं। अब स्लो होने की वजह से आपका फोन का एक्सपीरियंस खराब हो जाता है, और ऐसा अक्सर देखा गया है ना सिर्फ Xiaomi के फोन में, इवन बाकी और चाइनीज कंपनीज के फोन में और इवन सैमसंग के फोन में भी ऐसी चीजें देखी गई हैं जहां पे ओटीए अपडेट करने के बाद कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ गई है फोन में, और जिसकी वजह से परेशानी होती है यूजर्स को। दोस्तों तीसरा नुकसान है ओटीए अपडेट्स का कि यहां पे ब्रांड जानबूझ के कई बार ऐसा ओटीए अपडेट रिलीज करते हैं जिससे आपका फोन स्लो हो जाता है, और ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि आप उस फोन को ये सोचें कि भाई अब तो ये पुराना हो गया, अब मुझे नया फ़ोन खरीदना पड़ेगा। तो ऐसे में ये चीज़ भी कंपनी करती है जानबूझ के। और एक और कड़वा सच जो कि OTA update के अंदर आज के समय में है और सैमसंग इस सब चीज़ों में बहुत ही आगे चल रहा है, ये है OTA updates के थ्रू अलग-अलग तरह की bloatware ऐप्स आपके फ़ोन पे पुश करते हैं, तरह-तरह के एड्स आपको पुश करती हैं और आपका यूज़र एक्सपीरियंस और ख़राब कर देती हैं। तो ऐसे में OTA updates इस तरह से कुछ फ़ोन्स पे सही नहीं है। तो ऐसे में नया फ़ोन हो या पुराना फ़ोन हो, OTA update में क्या नया मिल रहा है, क्या वो एक्चुअली में आपके फ़ोन के लिए यूज़फुल था, क्या आपको कुछ नया फीचर देखने को मिला, इन सब चीज़ों को देख के ही आप एक एक बार करके OTA update करें। तो दोस्तों ये था एक ऐसा वीडियो जिसके अंदर हमने आपको बताया है OTA update का पूरा सच। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपने वीडियो को यहां तक देखा है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इस तरह के और वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं, कोई टॉपिक आप चाहते हैं हम आपके लिए कवर करें, तो जरूर कमेंट्स में लिखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।